जय जय श्री राधे, जय जय श्री कृष्णा। हमारा चैनल jyotish seva vrindavamn धर्म, आध्यात्मिक और ज्योतिष की जितने भी ये ग्रह हैं, नक्षत्र हैं, राशि हैं, लगन हैं, इस सब के बारे में आपको पूर्ण जानकारी देने के लिए ये चैनल है। आप हमारे चैनल को देखें, वीडियो देखें, पसंद आता है तो आप अपने मित्रों को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल पुश बटन अवश्य दबाएं ताकि हमें थोड़ा उत्साह मिलता रहे और हम उसी जोश के साथ आपको निरंतर ज्योतिष से संबंधित जानकारी मुहैया कराते रहें। जय जय श्री राधे, जय जय श्री कृष्ण, जय जय श्री राधे, जय जय श्री कृष्णा। मित्रों, मैं mahesh pathak श्री धाम वृन्दावन से आपकी सेवा में ज्योतिष की नई जानकारी लेकर फिर हाजिर हूँ और ऐसी जानकारी लेकर आया हूँ जो आपको सभी नहीं बता सकते। कुछ चुने हुए जो अच्छे ज्योतिषाचार्य होते हैं वही इसके बारे में आपको जानकारी दे सकते हैं। <clears throat> आज बात करते हैं मांगलिक योग की, कि कुंडली में मांगलिक योग क्या होता है, क्या इससे परेशानियां होती हैं और इसका जो उपाय है वो हो सकता है, नहीं हो सकता है, हमें क्या पूजा करनी चाहिए, कैसे करना चाहिए, इसके बारे में आपको हम पूर्ण जानकारी मांगलिक योग के बारे में दे रहे हैं। हम देखते हैं <clears throat> कि कुंडली के पहले भाव में को भाव बताते हैं। पहले भाव में मंगल हो, चतुर्थ भाव में मंगल हो, सप्तम भाव में मंगल हो, अष्टम भाव में मंगल हो और द्वादश भाव। ये भाव बता देते हैं आपको। ये पहला भाव, चौथा भाव, सातवां भाव, आठवां और ये 12वां। ये भाव हैं, मैं आपको लगन नहीं बताई, सब भाव हैं। अगर इन भावों में मंगल होता है तो हम इसको मांगलिक योग कहते हैं। हमारे समाज में जो मंगल दोष है उसकी अगर उपस्थिति है प्रथम, चतुर्थ, सप्तम, अष्टम, द्वादश में, तो ये एक बहुत बड़ा भ्रम <clears throat> या डर का माहौल बन जाता है। मंगल दोष को अनदेखा नहीं किया जा सकता। ये वैवाहिक जीवन में परेशानी पैदा करता है। इससे विवाह से पहले मंगल दोष के लिए हमें कुंडली मिलवाना बहुत ज़रूरी हो गया। आपने देखा होगा बहुत से लोग मांगलिक हैं, लड़की या लड़का 30 साल, 32 साल, 35 साल तक हमारे पास भी आते हैं, उनकी शादी नहीं हो पाती है, क्योंकि पंडितों के पास जाते हैं, वो 1, 4, 7, 8, 12 में मंगल को देख के उसकी बता देते हैं, मंगल की युति है इसकी, मंगल बैठा हुआ है जी, मंगली है, लड़का मंगली देखो, नहीं मिलता तो बच्चे बिना शादी के बैठे रहते हैं। हमारे पास भी बहुत आते हैं, हमने भी बहुतों को परिहार के रूप में उनको रास्ता दिया है, उनकी शादी हुई है, आज वो खुशहाल हैं।
लेकिन मंगल को अनदेखा नहीं किया जा सकता। मंगल एक ऐसा ग्रह है, इसको अनदेखा करना थोड़ा नुकसानदायक है। अब देखते हैं मांगलिक कुंडली क्या होती है और इसकी पहचान क्या है और क्या क्या ये हमारे उस पर कुंडली में प्रभाव डालता है। <clears throat> ये मंगल देव आपको पूर्ण समझ करके हम बताएंगे। आप बताते हैं कि मंगल देव आपके लिए क्या क्या करता है। मंगल आपका लगन में बैठा हुआ है तो उसका जो प्रभाव है चतुर्थ भाव पे पड़ेगा, सप्तम भाव पे पड़ेगा और अष्टम भाव पे पड़ेगा। मंगल की जो दृष्टि है, तीन दृष्टि होती है मंगल की, चौथी दृष्टि होती है, सातवीं होती है और आठवीं होती है। और एक जहाँ मंगल बैठा है वहाँ भी आपको अपना प्रभाव दिखाता है। अब ये देखते हैं कि मंगल यहाँ बैठने के बाद में इस कुंडली में क्या क्या प्रभाव डालेगा। अब देखते हैं कि ये यहाँ बैठ करके चतुर्थ पे, सप्तम पे, अष्टम पे, तीन भावों पे दृष्टि डालता है। ये भाव उस जातक के चरित्र और व्यवहार को हमें बताते हैं कि ये पहला भाव जो है ये आदमी का सिर होता है, जिसका हम जन्म कुंडली में प्रथम भाव है, सिर के रूप में माना जाता है। तो ये जातक का व्यवहार क्या है और वो जो जातक है उसका जो चरित्र क्या है वो हमें बतलाता है। जातक यहाँ मंगल के बैठने से क्रोधी स्वभाव का हो जाता है। मंगल ऊर्जा का ग्रह है, शक्ति का ग्रह है। मंगल यहाँ बैठेगा तो उसमें गर्मी पैदा होगी, बात बात पे ऐसा जातक गुस्सा करता है। ये जहाँ बैठेगा वहीं गर्मी पैदा करता है। और इसकी जो दूसरी दृष्टि है वो चतुर्थ भाव पे जब यहाँ पड़ती है, ये चतुर्थ भाव है, यहाँ पड़ती है तो यहाँ पे हम इससे वाहन का विचार भी करते हैं, इससे हम अग्नि का विचार भी करते हैं। ये हमारे को जो ना, ये हम कई चीज़ों के बारे में हम इसके ऊपर विचार करते हैं। तो यहाँ बैठ के यहाँ भी गर्मी पैदा करता है। तो इससे क्या होगा कि घर, गाड़ी, अग्नि, रसायन या कोई बिजली से होने वाली कोई समस्या ज़िंदगी में इसके साथ में कोई दुर्घटना हो सकती है, कोई एक्सीडेंट हो सकता है या किस तरह की और भी कोई ऐसी घटना हो सकती है अगर मंगल की दृष्टि यहाँ चतुर्थ भाव पे आ रही है तो। अब बात करते हैं कि मंगल की जो दृष्टि अब सप्तम भाव पे आती है, ये सप्तम भाव है, पहला भाव सप्तम भाव है। अगर यहाँ पर इसकी दृष्टि आती है तो जो पारिवारिक जीवन है, वैवाहिक जीवन है, उसमें मंगल यहाँ पे यहाँ परेशानियाँ पैदा करता है। क्योंकि मंगल एक पाप ग्रह है और पाप ग्रह होने के साथ साथ एक अलगाववादी ग्रह है। मंगल, राहु, शनि ये जहाँ भी दृष्टि डालते हैं वहाँ बिखराव करते हैं, संबंधों को खराब करते हैं। यहाँ मंगल बैठ के सप्तम भाव को देखता है तो यहाँ जो वैवाहिक स्थिति है उसमें इसको जातक को दिक्कत आती है। ये अगर किसी औरत की कुंडली है तो उसके पति के साथ दिक्कत आएगी और किसी आदमी की है तो उसकी पत्नी के साथ में यहाँ दिक्कत आएगी। दूसरी बात है कि हम इस भाव से, सप्तम भाव से व्यापार भी देखते हैं, साझेदारी भी देखते हैं, तो मंगल यहाँ बैठ के उन भावों में भी नुकसान करता है, क्योंकि सप्तम भाव व्यापार का भी है और साझेदारी का भाव भी है।
अब देखते हैं कि मंगल की दृष्टि अष्टम भाव पे यहाँ आती है। जब अष्टम भाव पे आती है तो ये भी एक तरह से मारक स्थान है। ये मारक है द्वितीय भाव, सप्तम भाव मारक और अष्टम भाव भी मारक कहते हैं। तो यहाँ बैठने के बाद में, दृष्टि आने के बाद में मंगल की यहाँ दृष्टि आती है तो यहाँ ये पूर्ण रूप से दुर्घटना का योग बनाता है, क्योंकि मारक स्थान में अगर मंगल की दृष्टि पड़ेगी तो मंगल खुद एक एक्सीडेंट का कारक है, मंगल खुद दुर्घटना का कारक है। तो यहाँ बैठ के जब अष्टम भाव में दृष्टि डालेगा तो यहाँ पर ये दुर्घटना का योग बनाता है। अब बात करते हैं कि मंगल अगर चतुर्थ भाव में बैठता है, ये मंगल चतुर्थ भाव में बैठता है तो इसकी जो दृष्टि है 1 2 3 4, पहली दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ेगी, दूसरी दसम भाव पर पड़ेगी, तीसरी दृष्टि इसकी एकादश भाव पर पड़ेगी। ये मंगल की दृष्टि पड़ेगी। अब देखते हैं कि मंगल का यहाँ क्या प्रभाव होता है। अगर ये चतुर्थ भाव में बैठता है तो स्थिति क्या बनती है आपको बताते हैं। मंगल चतुर्थ भाव में बैठा है, पहली दृष्टि सप्तम पे आएगी, दूसरी दृष्टि दसम भाव पे जाएगी और तीसरी दृष्टि जो लाभ भाव पे जाती है इसकी। यहाँ क्या करेगा बैठने के बाद में, ये हम आपको सारी डिटेल एक एक करके बताते हैं। चतुर्थ सप्तम का जो <clears throat> अशुभ प्रभाव मैंने आपको बता दिया कि मंगल यहाँ बैठेगा उसका प्रभाव यहाँ और यहाँ क्या होता है, दो का प्रभाव आपको बता चुका हूँ मैं। अब आपको मैं दसम भाव का प्रभाव बताता हूँ कि दसम भाव पर दृष्टि डालेगा तो वहाँ क्या करेगा। अगर दसम भाव पर दृष्टि डालेगा तो व्यापार में बड़ी तेज़ी से बदलाव इस जातक के हो सकता है। अगर ये व्यापार करता है तो इसका जो है ना बहुत तेज़ी से बदलाव होगा, और बदलाव ऐसा होगा या तो गिरेगा व्यापार या इसका ऊंचा उठ जाएगा। यहाँ बैठ करके ये अनिंद्रा की स्थिति बनेगी इस जातक के लिए। ये सुख है, ये इस सुख में इसको अनिंद्रा की स्थिति बनेगी, इसको नींद की बीमारी हो सकती है, नींद इसको नहीं आएगी। यहाँ से जब यहाँ दृष्टि डालता है तो जो दसम भाव है ये हमारी कुंडली में पिता का स्थान है, नवम भाव भी पिता का, दसम भाव भी पिता का है। तो यहाँ मंगल जब बैठेगा चतुर्थ में तो दृष्टि डालेगा, पिता के साथ में इसकी अनबन जरूर हो सकती है। ऐसे व्यक्ति की अपने पिता से अनबन होगी। और एकादश भाव पे जो इसकी यहाँ से दृष्टि जाती है तो इस पर दृष्टि जाने का मतलब होता है कोई चोरी, दुर्घटना से कोई हानि हो। ये मित्रों का भाव भी है तो इसको मित्रों से धोखा मिल सकता है। और छठे से ये भाव छठवां बनता है तो छठवें भाव से जातक को जो परेशानियां मिलती हैं इसकी दृष्टि जाने के बाद इस भाव से भी हमें परेशानियां ये देगा। बात करते हैं कि सप्तम भाव का मंगल, ये मैंने आपको चतुर्थ का मंगल बताया, अब आपको मैं सप्तम भाव का मंगल बताता हूँ कि मंगल अगर यहाँ बैठेगा क्या करेगा। पहली दृष्टि उसकी दसम भाव पे, दूसरी दृष्टि लगन पे, और तीसरी दृष्टि इसकी द्वितीय भाव पे।
दसम तक का भाव आपको बता चुका हूँ। लगन का मैंने आपको भाव बता दिया कि लगन में मंगल होता है तो क्या प्रभाव होता है, दृष्टि होगी तो क्या प्रभाव होता है की बात है। अब <clears throat> मंगल जब सप्तम भाव में बैठता है तो ये दूसरे भाव को प्रभावित करता है। दूसरा भाव ये धन भाव है, परिवार का भाव है, इस भाव को ये प्रभावित करता है। और ये सप्तम भाव जो है ये पति और ये पत्नी, अगर ये किसी आदमी की कुंडली है तो उसकी पत्नी का स्थान है और किसी औरत की कुंडली तो उसके पति का स्थान है। तो ये इस भाव को बहुत ज़्यादा प्रभाव करता है। यहाँ अगर मंगल बैठेगा तो अलगाव वाली स्थिति पैदा करेगा, कठिनाइयों का सूचक बन जाएगा, वैवाहिक जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा यहाँ मंगल बैठने के बाद में, इसके जातक का जिसकी कुंडली में ये मंगल यहाँ बैठा हुआ है। और जब दूसरे घर में इसकी दृष्टि जाएगी तो परिवार वालों के बीच में इसका विवाद होगा यहाँ मंगल की दृष्टि जाने से, और विवाद का कारण भी मंगल बनेगा यहाँ। और ये जो परिवार की जो हंसी खुशी होती है उसमें भी ये परेशानी डालेगा, समस्याएं बढ़ेगी, पैसों के संबंध में भी ये परेशानियां बढ़ाएगा और पैसे इसके खो भी सकते हैं यहाँ से। और इसके यहाँ बैठने से मंगल के जब इस पर दृष्टि जाएगी तो इसका जो खर्चा है वो बेहताशा बढ़ सकता है, खर्चा इसका ज़्यादा हो सकता है, इतना बेहिसाब हो सकता है कि यह आदमी परेशान हो जाएगा। इसके बाद में यहाँ मंगल कठिनाइयाँ पैदा करेगा और जो दूरी है परिवार में एक दूसरे के प्रति, ये मंगल के यहाँ बढ़ने से परिवार में दूरी बढ़ती है। अब बात करते हैं हम अष्टम भाव के मंगल की। यहाँ मंगल बैठने से पहली दृष्टि 1 2 3 4 आपको एकादश भाव पे जाएगी, दूसरी दृष्टि इसकी इस भाव पे जाएगी, तीसरी दृष्टि इसकी इस भाव पे जाएगी। इसके बारे में आपको बता चुके हैं, इसके बारे में बता चुके हैं। अब बात करते हैं मंगल की तीसरे भाव में जो दृष्टि जाती है इसका परिणाम क्या होगा अष्टम भाव में मंगल बैठने से। मंगल अष्टम में है तो ये लाभ भाव, एकादश द्वितीय भाव, धन भाव, कुटुंब भाव, तृतीय भाव, पराक्रम भाव या बहन भाई का जो भाव है तीसरा, उसको प्रभावित करेगा। ऐसा जातक आग, रसायन, बिजली की जानलेवा दुर्घटना का शिकार हो सकता है। तीसरे घर के प्रभाव को भी खराब करेगा, बहन भाई में भी तनाव पैदा करा सकता है। इसलिए अष्टमस्थ मंगल किसी भी प्रकार से जातक के लिए शुभ नहीं हो सकता है। अब बात करते हैं मंगल अगर 12वें घर में बैठा हो, यहाँ से जो इसकी दृष्टि है पहले यहाँ आएगी, उसके बाद इसकी जो दृष्टि है यहाँ आएगी और उसके बाद इसकी दृष्टि यहाँ आती है सप्तम भाव। ये सप्तम भाव, छठा भाव, तीसरा भाव, तीसरा भाव, छठा भाव और ये सातवां भाव, और ये खुद जहाँ बैठा है वो 12वां भाव है। अब देखते हैं कि ये 12वें भाव में बैठने के बाद में मंगल इसको क्या दोष देता है।
यहाँ मंगल व्यक्ति की आदत को, व्यवहार के बारे में हम इसके बारे में जानते हैं। मंगल यहाँ बैठ के क्या करेगा। यहाँ जातक बेताशा खर्चा कर सकता है, खर्चे के नीचे आ सकता है, कर्जे में दब सकता है यहाँ आने के बाद में, और उसको ब्लड प्रेशर की बीमारी हो सकती है, टेंशन हो सकती है, पेट का रोग हो सकता है। मंगल यहाँ बैठने से पेट का रोग हो सकता है, खून की ये कोई बीमारी दे सकता है इसको। और उसके बाद भी मंगल दोष यहाँ कई प्रकार की समस्या देता है, क्योंकि ये जो भाव है, मैं ज़्यादा खुल के नहीं बताना चाहता, पति पत्नी का सैया भाव है, पर्सनल उनका बेडरूम है। अब पति पत्नी के बेडरूम में एक मंगल जैसा ग्रह वहाँ जाके घुसता है अकेला, तो वहाँ क्या करेगा आप अंदाजा लगा सकते हैं। ये आदमी जो है अपनी पत्नी को या तो संतुष्ट नहीं कर पाएगा या पत्नी पति को संतुष्ट नहीं कर पाएगी। इसके अगर बाहर भी संबंध हो सकते हैं। तो ऐसा जातक यहाँ बैठ के बहुत मंगल के द्वारा प्रभावित होता है और बहुत ज़्यादा उसको यहाँ परेशानियाँ मिलती हैं, क्योंकि यहाँ के बारे में जो सब सारी बातें बताना थोड़ा संभव भी नहीं है और थोड़ा ठीक भी नहीं लगता है, क्योंकि ये जो पति पत्नी के निजी भाव होते हैं सबको पता है, बेडरूम है ये पति पत्नी का, मंगल जैसा ग्रह बैठेगा दूरियां बढ़ाता है, दूरियां बढ़ाएगा, कठिनाइयाँ पैदा करेगा, किसी न किसी में कमी पैदा करेगा, तो दोनों एक दूसरे से सेटिस्फाई नहीं हो सकते। अब हम ये देखते हैं कि इन सब परिणामों से आदमी परेशान हो जाता है। मंगल यहाँ बैठा तो परेशान, यहाँ बैठा तो परेशान, यहाँ बैठा तो परेशान, यहाँ बैठा तो परेशान, यहाँ बैठा तो परेशान। अब होता क्या है कि इसे परेशान हो जाता है आदमी, वो ये सोचता है कि अब मैं क्या करूँ, मेरे बच्चों की शादी कैसे होगी, मुझे मंगली लड़का या मंगली लड़की कैसे मिलेगी, और मंगली है या नहीं है इसके बारे में निर्णय कौन करेगा। बहुत से पंडित हैं मिसगाइड करते हैं, मिसगाइड करते हैं तो लोग उसे फिर जो ना भ्रमित हो जाते हैं और परेशान हो जाते हैं और लोगों से उनका फिर विश्वास उठ जाता है। अब हम जो बात करते हैं आपको ये बताते हैं कि हमारी कुंडली में अगर कोई समस्या आती है तो उसका समाधान भी है। ऐसा नहीं है कि खाली समस्या पैदा होगी तो समाधान नहीं है, कि अगर समस्या है तो समाधान भी है। समाधान करने वाला ठीक होना चाहिए तो उसका समाधान आपको अवश्य मिलेगा। अब इसमें क्या होता है कि मंगल कुंडली में कहीं भी बैठा हो, पहले भाव में बैठा हो, चतुर्थ में बैठा हो, सप्तम में बैठा हो, अष्टम में बैठा हो, चाहे द्वादश भाव में बैठा हो, तो यहाँ जब ये बैठता है तो कुंडली में और भी इसके अलावा 8 ग्रह हैं, क्योंकि हमारा जो कुंडली का चक्र है ये नवग्रह के द्वारा पूरा होता है। अभी इसमें सूर्य है, चंद्र है, मंगल के अलावा बुध है, बृहस्पति है, शुक्र है, शनि है, राहु है, केतु है, 8 ग्रह और भी हैं। तो ये ग्रह भी कोई न कोई इसमें ऐसा योग बनाते हैं जिससे इस मंगली दोष का या मांगलिक दोष का परिहार माने इसका उपाय हो जाता है। वो जातक मंगली नहीं होता है, उसकी शादी एक सिंपल आदमी से भी या सिंपल लड़की से भी हो सकती है। अब वो उपाय क्या क्या है हमें ये देखना भी बहुत ज़रूरी है, और बिना देखे हम किसी भी स्थिति पर या किसी भी एक निर्णय पर नहीं पहुंच सकते हैं कि खाली मंगल को देख करके हम उस जातक को मंगली नहीं मान सकते।
हमें सबसे पहले मंगल की डिग्री भी देखनी बहुत ज़रूरी है। और क्या क्या देखना है मैं आपको बताता हूँ कि लड़का लड़की दोनों की कुंडली में पहला भाव, चौथा भाव, सातवां, आठवां और 12वां, लड़का लड़की दोनों की कुंडली में मंगल अगर कहीं भी बैठा है, लड़के की में पहले में बैठा है, लड़की के में 12वें में बैठा है तो दोष नहीं है। लड़के के में चौथे में बैठा है, लड़की के में सप्तम में बैठा है, दोष नहीं है। लड़के के सप्तम में, लड़की के अष्टम में दोष नहीं है। 1 4 7 8 12, 1 4 7 8 12, लड़का लड़की की कुंडली में कहीं भी मंगल बैठा हो, मंगल का दोष नहीं है, जहाँ तक मांगलिक नहीं है। उसकी शादी आप नॉर्मल बच्चे के साथ कर सकते हैं। दूसरा उपाय है इसमें पहला भाव, चौथा भाव, सप्तम, अष्टम, 12, इन 5 भावों में कहीं पर भी अगर शनि हो, शनि बैठा हो यहाँ, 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 यहाँ और यहाँ, या राहु बैठा हो यहाँ, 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 तो मंगल दोष नहीं होता है। उसकी शादी आप जो है किसी भी नॉन मांगलिक बच्चे से भी कर सकते हैं और उसको किसी प्रकार का कोई कठिनाई या कोई परेशानी बिल्कुल नहीं आएगी। बात करते हैं यहाँ एक नंबर में, आपको दोबारा बताता हूँ। यहाँ मेष राशि हो, एक नंबर की राशि हो और एक नंबर की राशि में मंगल बैठा हो, मांगलिक दोष नहीं होता। वृश्चिक राशि हो, मेष राशि हो, मंगल दोष नहीं होता है। यहाँ पर मंगल बैठा हो और इस भाव में 8 नंबर हो या 1 नंबर हो, मंगली दोष नहीं होता है, बच्चा नॉर्मल होता है। ये सप्तम भाव है, यहाँ पर सप्तम भाव में कर्क का मंगल हो, कर्क मतलब चौथी राशि का इसका मंगल हो, यहाँ राशि कर्क आ गई, यहाँ सप्तम भाव में इसका मंगल बैठा हो कर्क का, मांगलिक दोष नहीं होता है। आठवें भाव में, ये आठवां भाव है, इसमें धनु का या मीन का 9 नंबर इसमें हो या 12 नंबर इसमें हो तो मंगली दोष नहीं होता है। 12वें घर में तुला का या वृष का मंगल हो, ये 12वां घर है, इसमें या तो 7 नंबर का मंगल हो या 2 नंबर का मंगल हो, इन दोनों में से कोई सी राशि हो 7 नंबर की या 2 नंबर की, तो मांगलिक दोष इस कुंडली में नहीं होता है। गुरु और मंगल की कुंडली में कहीं भी युति हो, यहाँ गुरु मंगल बैठे हैं, मांगलिक दोष नहीं है। गुरु की दृष्टि 5वीं है, 7वीं है, यहाँ मंगल बैठा है और गुरु की दृष्टि मंगल के ऊपर है, मांगलिक दोष नहीं है। अगर हम एक चीज़ और देखते हैं कि गुरु की जो 5वीं दृष्टि है, मंगल अगर यहाँ बैठा है और गुरु यहाँ बैठा है, तो गुरु की पूर्ण दृष्टि 1 2 3 4 5 मंगल के ऊपर आ रही है, मांगलिक जातक नहीं है। गुरु की सप्तम दृष्टि अगर मंगल पे आती है, मंगल यहाँ बैठा है, मांगलिक नहीं है। गुरु की 9वीं दृष्टि 7 8 9 5, 6, 7, 8 और 9, अगर यहाँ भी मंगल बैठा है और गुरु भाव या लगन सप्तम नवम भाव में बैठा हुआ है, तो ऐसा जातक भी मांगलिक नहीं होता है। मंगल की दृष्टि गुरु पर हो या ना हो, लेकिन अगर गुरु की दृष्टि में मंगल है, गुरु की दृष्टि में पांचवी दृष्टि, सातवीं दृष्टि, नौवीं दृष्टि, तो जातक मांगलिक नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है। आगे देखते हैं, मेष लगन सिंह लगन हो, यहाँ जो हमारा लगन का भाव होता है इसमें 1 नंबर की लगन हो या इसमें 5 नंबर की लगन हो, दोनों लगनों में से कोई भी एक लगन हो, जातक मांगलिक नहीं होता है। आगे देखते हैं, मंगल किसी भी भाव में यहाँ 10 नंबर हो, यहाँ 10 नंबर हो, यहाँ 10 नंबर हो, यहाँ 10 नंबर हो और यहाँ 10 नंबर हो। 10 नंबर मकर की राशि का नंबर है। 10 नंबर राशि में, मकर की राशि में मंगल उच्च का होता है। अगर इन भावों में मंगल मकर राशि में बैठा हुआ है तो वहाँ भी मांगलिक दोष बिल्कुल नहीं होता है, बच्चा नॉर्मल होता है और किसी तरह का उसको कोई दोष नहीं है। राहु केंद्र में हो, बात करते हैं, राहु केंद्र में बैठा हो, यहाँ केंद्र में बैठा हो, यहाँ केंद्र में हो, यहाँ केंद्र में हो या यह त्रिकोण में हो, ये राहु अगर शुभ ग्रहों के साथ बैठा है या शुभ ग्रह की राशि में बैठा हुआ है तो, और इसकी मंगल पर दृष्टि जा रही है राहु की, तो जातक मांगलिक नहीं होता। यहाँ बैठ करके राहु की दृष्टि, मंगल यहाँ बैठकर राहु की दृष्टि पहुँचेगी, मांगलिक नहीं है। ऐसी भी अगर कोई इसमें बनता है, कोई ऐसा योग बनता है, युति बनती है, तो वहाँ भी ये जातक जो है मांगलिक नहीं है। ऐसा है कि ऐसे बहुत सारे और भी योग होते हैं कुंडलियों में जो इस मांगलिक जो योग बनता है, मंगली का योग बनता है, उसका परिहार करते हैं, उसका उपाय करते हैं। तो मित्रों, मैं आज आपको एक छोटा सा एक वीडियो ये बना इसलिए बनाया है कि बहुत से लोग मेरे पास आते हैं, परेशान होते हैं, तो यही कहते हैं जी हमारा बच्चा मंगली है, शादी हमें मंगली से करनी है और हमें कोई मंगली लड़का या लड़की नहीं मिल रही है, तो हम क्या करें। तो मैंने आपको ये छोटा सा एक उपाय बताया है, इसके और भी बहुत सारे उपाय हैं। उसमें आप पीपल के पेड़ के साथ या कुंभ विवाह कर सकते हैं, पीपल से विवाह कर सकते हैं, ठाकुर जी से विवाह कर सकती लड़कियां, तो उसके बाद में फिर लड़के से किसी से शादी कर सकती है, वहाँ भी मांगलिक योग क्षीण हो जाता है। और उज्जैन के अंदर एक मंगल देवता का मंदिर है, वहाँ मंगल देवता की पूजा कराई जाती है। तो जो भी जातक अगर उनमें मांगलिक दोष है तो वहाँ मंगल देवता के मंदिर में जाकर वो पूजा करा के आते हैं मंगल देवता की, तो वहाँ पर भी इनको पूर्ण शांति मिलती है और वहाँ भी इसका मंगल दोष क्षीण हो जाता है। तो मैंने आपको आज जो ये सब मांगलिक योग के बारे में जो चीज़ें बताई हैं, जो बात बताई हैं, ये अक्षर सब सत्य हैं। आप पूर्ण विश्वास करके इन टिप्स को आजमाइए, आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। मेरे पास बहुत ऐसे जातक आते हैं, किसी की उम्र 30 साल है, किसी की 32 साल है, किसी की 35 साल उम्र वाले भी आते हैं, लड़कियां आती हैं, लड़के भी आते हैं। पंडितों ने उनको कह दिया कि आप मांगलिक हो और जब तक आपको मंगली लड़का लड़की नहीं मिलती आपकी शादी संभव नहीं है।
मंगल दोष से डरने की ज़रूरत नहीं है, मांगलिक योग से डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे परिहार हैं, आप उन परिहार को, उन उपायों को अपनाइए, आपका जीवन सार्थक होगा। आपकी किसी तरह की ज़िंदगी के अंदर किसी तरह की कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं आएगी। और भी उपाय बहुत सारे हैं। आप हमारा वीडियो देखते हैं, इस वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी है। आपको अगर कोई दिक्कत है, किसी को भी दिक्कत है, मुझसे कभी भी आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। कुंडली में कोई परेशानी आ रही है तो बात कर सकते हैं, मांगलिक दोष की बात कर सकते हैं, कालसर्प दोष की बात कर सकते हैं, और अपने कुंडली का और अपने विश्लेषण कराना है उसके बारे में भी आप डिटेल में मुझसे बात कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आज्ञा चाहता हूँ। जय जय श्री राधे, जय जय श्री कृष्णा।